astrosage वार्ता astrosage डॉट कॉम के प्रमाणित और प्रीमियम एस्ट्रोलॉजर से करें कभी भी सीधे फोन पर बात। प्यार, पैसा, परिवार या कुछ और, हर सवाल का सीधा और सटीक जवाब astrosage वार्ता के जरिए ज्योतिषियों को फोन लगाएं और किस्मत का साथ पाएं।
जय श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का दुनिया के नंबर वन ज्योतिष यूट्यूब चैनल AstroSage tv पर। मैं नेहा राजपूत हर बार की तरह अपने वीडियो के द्वारा आपको देने वाली हूँ कुछ खास जानकारी, और ये जानकारी उन लोगों के लिए बेहद खास है जिनके नाम का पहला अक्षर एच से शुरू होता है। इस वीडियो में हम बात करेंगे H नाम वालों के लिए साल 2021 कैसा रहेगा। ये जानकारी आपको इसलिए दी जा रही है क्योंकि बहुत सारे लोगों को अपनी जन्मतिथि नहीं पता होती, तो इसीलिए वो नाम अक्षर के आधार पर अपनी राशिफल देखते हैं। तो साल 2021 कैसा बीतेगा H नाम वालों के लिए हर तरीके से, चलिए हम आपको यही बताएंगे इस वीडियो में। सबसे पहले कुछ जानकारी H नाम के बारे में दे देते हैं। चांडिल्य न्यूमरोलॉजी के आधार पर जो H नाम होता है वो पांचवें नंबर के स्थान पर आता है। पांच नंबर अंक ज्योतिष में बुध का होता है। यह अक्षर पुनर्वसु नक्षत्र में पड़ता है, जिसका स्वामी ग्रह बृहस्पति होता है तथा मिथुन राशि के अधीन आता है, जिसका स्वामी बुध ग्रह है। इसका तात्पर्य यह हुआ कि एच लेटर वाले लोगों को साल 2021 में बुध और बृहस्पति ग्रह की स्थिति के अनुसार विभिन्न प्रकार के शुभ और अशुभ फल प्राप्त होंगे। तो अब देर किस बात की, अब आपको धीरे धीरे हम हर एक एंगल से बताते हैं, यानी कि करियर, व्यवसाय, प्रेम, शिक्षा, हर चीज बताते हैं डिटेल में कैसा रहेगा साल 2021 एच वालों के लिए। ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले करियर और व्यवसाय कैसा रहेगा H नाम वालों के लिए ये बताते हैं। करियर को लेकर यह साल मिश्रित परिणामदायक साबित होगा। वर्ष की शुरुआत थोड़ी कमजोर हो सकती है। इस समय आप अपने कार्य क्षेत्र में संघर्ष करेंगे, आपको कठोर परिश्रम करना पड़ेगा, तब जाकर आपको कुछ हद तक सफलता मिलेगी। लेकिन वर्ष के मध्य से आपकी स्थिति में बदलाव आएगा और कार्य क्षेत्र में धीरे-धीरे स्थितियां मजबूत होती चली जाएंगी। अप्रैल से जुलाई के बीच में संभव है कि आपका ट्रांसफर हो जाए, ट्रांसफर के योग बनेंगे, लेकिन ये जो ट्रांसफर है ये आपके लिए काफी फायदेमंद साबित होगा और आपको अपनी मनपसंद जगह पर आपका ट्रांसफर होने और तनख्वाह में वृद्धि के संकेत भी हैं। इस समय को आप बहुत अच्छे से व्यतीत करेंगे और आपके संबंध आपके वरिष्ठ अधिकारियों से बहुत बेहतर बनेंगे, जिससे आपको करियर में लाभ होगा। उसके बाद सितंबर से अक्टूबर के बीच थोड़ी सावधानी रखना जरूरी होगा, क्योंकि आप जिस काम को लेकर जो है कश्मकश में नजर आएंगे और इस वजह से आपके काम को लेकर आपका ध्यान भंग हो सकता है, तो थोड़ा सा इस समय ध्यान देना होगा। यह स्थिति करियर में चुनौती उत्पन्न करेगी। इस समय में किसी भी विरोधी से सतर्क रहना जरूरी होगा। इसके बाद का समय आपको जॉब में स्थापित करेगा और आपको उन्नति मिलेगी।
बिजनेस के दृष्टिकोण से देखें तो ये साल आपके लिए उतार चढ़ाव से भरा दिखाई देता है। आपके संबंध अपने बिजनेस पार्टनर से बनते बिगड़ते रहेंगे, जिसका असर आपके बिजनेस पर भी आएगा। आपको प्रयास करना चाहिए कि उनसे अपने संबंधों को अच्छा रखें, क्योंकि ऐसा ना करने से खामियाजा आपको ही भुगतना पड़ेगा। वर्ष का मध्य आपके बिजनेस को आगे बढ़ाएगा। आप बिजनेस को लेकर कई जगह यात्रा करेंगे और आपको नए नए मुनाफों के तरीके नजर आएंगे। आपके कुछ नए संपर्क भी बनेंगे जिनका आपको आने वाले समय में लाभ होगा और आपका बिजनेस वृद्धि करेगा। साल के अंतिम दो महीनों में आप अपने बिजनेस को एक्सटेंड करने के बारे में एक्सपेंड करने के बारे में सोचेंगे और इसमें कामयाब भी हो सकते हैं और इससे आपकी स्थिति और भी बेहतर हो जाएगी। तो ये बात हुई H नाम वालों के करियर और व्यवसाय की। अब बारी मैरिड लाइफ की। H नाम के विवाहित लोगों की शादीशुदा जिंदगी कैसी रहेगी ये सुनिए। ये साल मिश्रित रहेगा क्योंकि कभी धूप और कभी छांव की स्थिति देखने को मिल सकती है। साल की शुरुआत अच्छी होगी और जीवन साथी का आपको पूरा सहयोग और समर्पण मिलेगा, लेकिन उनकी वजह से आपको कुछ खर्चे भी करने पड़ेंगे। अप्रैल से जुलाई और अगस्त का समय अच्छा रहेगा। इस समय में आप और आपके जीवन साथी के बीच अंतरंग संबंध मजबूत होंगे और आप एक दूसरे के साथ मिलकर अपने दाम्पत्य जीवन को और बेहतर बनाने की दिशा में प्रयास करेंगे। उस समय में संतान के लिए किए गए प्रयास सफल हो सकते हैं और निसंतान दंपति को संतान की प्राप्ति भी हो सकती है। जून से अगस्त के बीच आप अपने जीवन साथी के साथ कहीं लंबी यात्रा पर जाने की तैयारी करेंगे और एक अच्छा समय साथ में गुजारेंगे, जिससे इस रिश्ते को सही दिशा दे पाएंगे और आपकी उलझनें भी सुलझेंगी। 16 जनवरी से 15 फरवरी के बीच और मार्च के महीने में जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान रखें, क्योंकि उन्हें कुछ स्वास्थ्य कष्ट परेशान कर सकता है। यदि आप जीवन साथी के नाम से या उनके साथ कोई बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो इसके लिए वर्ष का उत्तरार्ध अनुकूल रहेगा। मैरिड लोगों के बारे में बताया, अब बारी स्टूडेंट्स की। H नाम वाले स्टूडेंट्स ध्यान से सुनिए। शिक्षा के क्षेत्र में यह साल आपको बहुत कुछ प्रदान करने में सक्षम रहेगा, लेकिन आपको स्वयं पर भरोसा जताना होगा और मेहनत करनी होगी। साल की शुरुआत थोड़ी कमजोर हो सकती है, लेकिन धीरे-धीरे आपकी एकाग्रता में वृद्धि होगी और आपको पढ़ाई को लेकर स्थितियां स्पष्ट होती चली जाएंगी। उच्च शिक्षा के लिए प्रयासरत विद्यार्थियों के लिए साल का मध्य उत्तम रहेगा। इस समय आपको पढ़ाई को लेकर किसी तरह के व्यवधान से छुटकारा मिलेगा और सामान्य विद्यार्थियों के लिए भी यह समय उन्नतिदायक रहेगा। यदि विदेश जाकर पढ़ाई करने का सपना देखा है तो उसके लिए साल की शुरुआत सर्वोत्तम रहेगी। हालांकि पूर्ण रूप से सफलता प्राप्त करने में थोड़ा समय लगेगा, लेकिन यह समय आपको अपने प्रयासों को आगे बढ़ाकर सफलता के रास्ते तक ले जाएगा। प्रतियोगिता परीक्षा की जो लोग तैयारी कर रहे हैं बच्चे, वर्ष की शुरुआत में कुछ अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। इसके बाद साल का मध्य उनकी पढ़ाई में सफलतादायक साबित होगा। ये बात की स्टूडेंट्स के बारे में। अब हम बात करेंगे एच नाम के लवर्स के बारे में, यानी कि लवर्स के लिए साल 2021 कैसा रहेगा, ये सुनिए। प्रेम संबंधों के दृष्टिकोण से साल 2021 मिला जुला रहेगा। साल की शुरुआत से ही आपके रिश्ते में प्रेम की वृद्धि होगी, लेकिन कुछ खटपट भी होती रहेगी। यह आप पर निर्भर करता है कि आप अपने रिश्ते को किस तरीके से सजाते हैं, क्योंकि खटपट में प्यार भी छिपा होगा, लेकिन आपको संभल कर रहना होगा। किसी भी वाद विवाद को बढ़ने देना नुकसानदायक साबित हो सकता है। अप्रैल से जुलाई के बीच आप अपने प्रियतम से नजदीकियां महसूस करेंगे और आपका रिश्ता घनिष्ठ होगा। इस समय में आप उन्हें अपने जीवन में पूरी तरह से लाने के लिए प्रयास करेंगे और इसीलिए उनसे शादी की बात कर सकते हैं। यदि आप विवाह योग्य हैं और अभी तक विवाहित नहीं हैं तो इस साल के अंतिम दिनों में आपका विवाह भी संपन्न हो सकता है। ये बात थी लवर्स की। अब बात पैसों की। जी हाँ, साल 2021 में एच नाम वालों का आर्थिक जीवन कैसा रहेगा ये सुनिए। साल की शुरुआत मिश्रित रहेगी। एक तरफ जहां आपकी आमदनी में वृद्धि दिखाई देगी तो दूसरी तरफ बेवजह के खर्चे और धनहानि के योग भी बनेंगे। इस प्रकार धन आने और जाने दोनों की संभावनाएं साल की शुरुआत में स्पष्ट रूप से दिखाई देंगी, जिससे यह अंदेशा होता है कि आपकी आर्थिक स्थिति डमाडोल हो सकती है। इसको सही करने के लिए आपको एक अच्छा बजट प्लान बनाकर चलना होगा, जिससे कि आर्थिक चुनौतियों का सामना करने से बचा जा सके। मई से सितंबर के बीच का समय आर्थिक तौर पर उन्नतिदायक रहेगा। इस समय में आपके प्रयास सफल रहेंगे, आपकी आमदनी में वृद्धि होगी। अप्रैल और अगस्त के महीनों में सरकारी क्षेत्र से लाभ के योग भी बन रहे हैं, इसीलिए इस समय में आप आर्थिक तौर पर उन्नति प्राप्त करेंगे। वर्ष का अंतिम महीना आपकी आर्थिक स्थिति को और अच्छा बनाएगा। तो ये बात हुई पैसों की। अब बारी एच नाम वालों की सेहत की। जी हाँ, स्वास्थ्य धन है, सुना है आपने, तो अब ये सुनिए कि क्या आपको स्वास्थ्य रूपी धन 2021 में मिलने वाला है। अगर स्वास्थ्य के नजरिए से देखें तो ये साल जो है 2021 आपके लिए थोड़ा कमजोर साबित हो सकता है। ग्रहों की स्थिति आप पर प्रभाव डालेगी और उसकी वजह से आप स्वास्थ्य समस्याओं से पीड़ित हो सकते हैं। हालांकि स्वास्थ्य समस्याएं शुरू होने का समय लगेगा, इसलिए थोड़ी सी भी समस्या होने पर यदि आप समय रहते उसका उपचार कर लेंगे तो समस्या ज्यादा नहीं बढ़ेगी। आप पर्याप्त मात्रा में तरल पदार्थों का सेवन जरूर करें, जिससे कि डिहाइड्रेशन से बचा जा सके। इसके अलावा कमर में दर्द, पेट में जलन या ऐंठन या पेट से संबंधित रोग और आंखों में जलन से संबंधित समस्याएं ज्यादा परेशान कर सकती हैं। आवश्यक होने पर अच्छे डॉक्टर से संपर्क करें और समय रहते अपना उपचार करें ताकि आप स्वस्थ जीवन जी पाएं। तो तमाम जानकारियां हर एंगल से बता दी कि एच नाम वालों के लिए साल 2021 में क्या-क्या उठापटक होने वाला है। थोड़ी परेशानी है, हम आपको उसमें भी उलझा हुआ नहीं छोड़ेंगे, उसके लिए एक समाधान बताते हैं और ये समाधान बहुत ईजी है, ये रेमेडी बहुत ईजी है। आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का प्रतिदिन 108 बार जाप करना चाहिए। जी हाँ, मंत्रोच्चारण से आप अपनी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। तो जाना हमने इस वीडियो में कि एच नाम वालों के लिए साल 2021 कैसा रहेगा।
हर एंगल से बात की, हर चीज़ हमने चर्चा की। उम्मीद करते हैं ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और साथ ही इस वीडियो को जितना ज़्यादा शेयर कर सकते हैं करें उनके साथ जिनके नाम का पहला अक्षर एच से शुरू होता है, ताकि उन्हें भी पता चले कि साल 2021 उनके लिए क्या खास लेकर आने वाला है और किन मुद्दों पर उनको थोड़ा संभल कर चलने की ज़रूरत है। उम्मीद करते हैं सारी जानकारियां पसंद आई होंगी। तो चलिए मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और किसी का दिल मत दुखाइए। नमस्कार।